ये तो हद हो गई या फिर हद हो गई। ये एक ऐसा सेंटेंस है जो हर इंसान को कभी भी बोलना पड़ जाता है। इसको English में बोला जाता है this is too much. This is too much का यूज तब किया जाता है जब हमें बोलना हो ये तो हद हो गई या फिर हद हो गई। सो गाइज, हमेशा की तरह होमवर्क की बारी, एक सेंटेंस आप सभी के लिए। ये तो हद हो गई, तुमने मुझे कॉल नहीं किया। आपको इस सेंटेंस English में ट्रांसलेट करना है और कमेंट में लिखना है। देखते हैं कितने लोग सही ट्रांसलेट करते हैं। Best of luck. तो गाइज, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको स्ट्रक्चर का यूज़ अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Till then take care.